रोज़ रोज़ के वही गोभी, आलू और शिमला मिर्च बना के अगर बोर हो गए हैं तो आज मैं आपके लिए एक ऐसी सब्ज़ी की recipe लेके आई हूँ जो mungfali और mattar से बनने वाली है। बहुत ही यम्मी recipe मैं लेके आई हूँ, जिसके साथ आप पूड़ी पराठा तो एक की जगह दो की जगह दस बारह खा जाओगे। जिसके लिए मैंने ये ढेर सारी प्याज ली है। अच्छा, ये प्याज कौन सी है बताऊँ? जो प्याज जाड़े में हम लोग लेते हैं, कभी-कभी अंकुरित हो जाते हैं, बस उसी प्याज को लिया है। साथ में ग्रीन वाला पार्ट भी है और मैंने यहाँ पे मटर भी लिया था। ठीक है, आपने देखा है। अब हम चलते हैं इसका प्रोसेस करते हैं स्टार्ट। तो यहाँ पे सबसे पहले कढ़ाई में हमें तेल डाल लेना है। तेल को अच्छे से हमें गरम कर लेना है, ठीक है, क्योंकि अगर तेल अच्छा सा गरम नहीं रहेगा तो उसमें एक तो कच्चापन स्वाद आएगा और उल्टा जीरा वगैरह भी आपका पकने वाला नहीं है। तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा। जब तेल अच्छा खासा गर्म हो जाए तो आपको इसमें हींग और जीरा डालना है। जब हींग जीरा हो जाए तो आपको थोड़ा सा आधा चम्मच के हिसाब से सरसों के दाने ऐड करना है। साथ में ये है हमारी mungfali जो कि सौ ग्राम है। Mungfali को मैं यहाँ पे डाली हूँ और mungfali को हमको इसमें पहले चटका लेना है। चटकाने का मतलब क्या होता है, इसे अच्छे से पका लेना है। जब इसमें से चट चट की आवाज़ आने लगे तो आप समझिएगा कि आपकी mungfali हो गई है। थोड़े दाने भी, छिलका भी कभी-कभी खुल जाता है तो पता चलता है। तो ये देखिए हमारा हो गया है। अब मैंने पाँच छः मिर्ची ली थी, उसे लंबे लंबे पीस उसमें काटा है, जिससे कि ये देखने में बड़ा अच्छा लगता है। और साथ में सौ ग्राम ही मटर ले लिया है। अब मटर और मिर्ची को भी हम mungfali के साथ पका लेंगे। Mungfali पहले डालने का कारण क्या है, mungfali ऐसे पकता नहीं है, मॉइस्चर आ जाता अगर उसमें मटर का तो पक नहीं पाता, इसलिए mungfali को हमने पहले पकाया। और ये देखिए कितना ही कलरफुल और कितना ही सुंदर ये अभी से लग रहा है, है ना। तो मुश्किल से दो से तीन मिनट आपको लगेंगे mungfali और मटर को पकाने में। और ये हमारी मटर भी अच्छी खासी पक गई है। तो अब हमें करना है आगे का प्रोसेस, जिसके लिए हमने जो प्याज को काट के रखा था उसे हम अपने कढ़ाई में ऐड कर लेंगे। सारे प्याज को कर लेंगे आराम से। ये एक किलो प्याज आज हमारे घर की एक किलो प्याज की recipe बन रही है, क्योंकि हमारे घर में ना ये वाली recipe बहुत ही ज़्यादा अच्छी मानी जाती है और बहुत ही सबको रोटी पराठे से इसे ज़्यादा खाना पसंद करता है। इसके आगे हर तरह की सब्ज़ी फेल हो जाती है। अच्छे से आपको करना है इन प्याज में अपने मटर और mungfali को मिक्स। और ये कलरफुल कितने ही अच्छे देखने में लग रहे हैं, तो खाने में कितने अच्छे लगेंगे आप बता, बताना ज़रूर। अच्छा, जो लोग अभी हमारे चैनल पे नए हैं वो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और subscribe ज़रूर करिएगा। तो यहाँ पे अब मैं कुछ मसाले डालूंगी, जिसमें सबसे पहले है चिली फ्लेक्स, थोड़ा चटपटा और हम करेंगे इसे।
साथ में मैं यहाँ पे डालूँगी धनिया का पाउडर। तो एक चम्मच भर के यहाँ पे डाला है, थोड़ा और आधा चम्मच और ऐड कर दिया है क्योंकि हमारा प्याज बहुत ज़्यादा है। आधी चम्मच के हिसाब से हमने हल्दी ले लिया है, उसे भी ऐड कर दिया है और साथ में अब स्वाद अनुसार नमक हम इसमें ऐड कर रहे हैं। तो डेढ़ चम्मच के हिसाब से मैंने छोटी चम्मच से डाला है, आप अपने स्वाद के हिसाब से ही डालिएगा, कम या ज़्यादा। थोड़ा कम रहे तो अच्छा है, बाद में आप, क्योंकि प्याज जो है ना, जब पकती है तो वो थोड़ी कम हो जाती है। ऐसे आपको ज़्यादा दिखेगी, लेकिन जब पकेगी तो वो सॉफ्ट हो जाएगी और कम हो जाएगी। आपको इसे अच्छे से मसालों को प्याज में मिक्स करना है और इसके बाद इसे आपको ढक देना है तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पे। ठीक है तो हम इसे ढक देते हैं और तीन से चार मिनट होने का वेट करेंगे और इसके बाद फाइनली अब मेरा चार मिनट हो गया है और ये देखिए प्याज में से हमारे पानी छूटने लगा है। नमक जब हम भी डालते हैं ना तो प्याज जल्दी पकता है और मॉइस्चर छोड़ देता है, जिसकी वजह से ये बहुत ही सॉफ्ट हो जाता है। तो ये हमारा प्याज थोड़ा कम भी हो गया है। इसे आपको अच्छे से चला लेना है और चलाने के बाद आपको एक बार फिर से इसे ढकना है। लेकिन अभी मैं थोड़ा इसमें कुछ डालना चाहती हूँ तो बहुत ही ज़रूरी चीज़ है, ये हमारा सत्तू है। तो सत्तू हम तीन से चार चम्मच इसमें ऐड करेंगे जब मेरा फिफ्टी परसेंट प्याज कुक हो जाएगा, ओके? तो हमें तीन से चार चम्मच सत्तू डाल लेना है और इसे अच्छे से इसमें मिक्स करना है। अच्छा, एक टिप्स आपको बता देती हूँ, अगर आपके घर में सत्तू ना हो तो आपको क्या करना है, अपने घर से बेसन को लेना है तीन चार चम्मच और उसे भूंज लेना है। थोड़ा सा तवा या कढ़ाई में आप उसे भूंज लीजिएगा। इसके बाद आपको भूंजे हुए बेसन को आप इसमें ऐड कर सकते हैं। स्वाद सेम ही होता है क्योंकि ये सत्तू पहले से भूंजा होता है, चने का होता है, तो इसे हमें भूनने की ज़रूरत नहीं होती है और बेसन को हमें भूनने की ज़रूरत होती है क्योंकि वो कच्चा होता है, ठीक है। तो इसे अच्छे से आपको मिक्स करना है और मिक्स करने के बाद आपको दो मिनट के लिए फिर से ढक देना है। तो ये हमारा देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है और यकीन मानिए ये recipe अगर आप एक बार बना लिए ना तो सच में आप केवल यही खाना चाहोगे, कोई सब्जी और दाल इसके आगे सब आपकी फीकी पड़ जाएगी। इसे ढक देते हैं दो मिनट के लिए और ये हमारा दो मिनट हो गया है। तो अब हम इसे देख लेते हैं और ये देखिए साइड साइड से हल्का हल्का हमारा तेल भी छोड़ने लगा है और इसका मतलब है कि आपकी सब्ज़ी हंड्रेड परसेंट कुक हो चुकी है। ओके, अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा धनिया की पत्ती। पहले इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे जिससे कढ़ाई में ये ना लगे। तो फाइनली ये मिक्स हो गया है और अब हम इसमें धनिया की पत्ती ऐड करते हैं। और धनिया की पत्ती ऐड करने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे जिससे कि धनिया की पत्ती अच्छे से मिल जाए और इसे हम निकालेंगे अपने प्लेट में। तो अगर आपको भी हमारी बताई गई ये प्याज और mungfali और मटर की recipe अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और subscribe ज़रूर करिएगा। मिलेंगे नए वीडियो में नए recipe के साथ। धन्यवाद।